हाई कोट के नर्देश पर इंदार प्रिशासनिक संकुल में प्रत्यक मंगलवार को मध्यस्थता कमेटी के सदश से सुनवाई के लिए बैकने लगे हैं अब तक समीती के समक्ष नौ प्रकरण आ चुके हैं समीती दोनों पक्षों को बुलाकर उनकी काउंसलिंग कर रही है तकि आपसी समझोते से प्रकरण का निराकरण हो सके देखिए ये खास रिपोर्ट सिविल मामलों में मध्यस्थता के माध्यम से प्रकरण का निराकरण करने की पहल हाई कोट ने प्रारम की थी इस सिकड़ी में कोट ने राजस्थता से सम्मंदत मामलों का निराकरण भी मध्यस्थता के माध्यम से करने की पहल की है इसके लिए पिछले दिनों मानने एजजस्चिस विवेक रूसिया ने प्रशाषनिक संकुल अंदौर में आयोज़ित हुई वर्क्शॉप में मध्यस्थता केंडर के महत्व को समझवाया था इस वर्क्शॉप के बाद अंदौर के प्रशाषनिक संकुल में भी मध्यस्थता केंडर प्रारम हो गया है पिछले मंगलवार से हाई कोट द्वारा नामित सदस्यों ने राजस्व से सम्मंदत प्रक्रम में पिछले दिनों मान्य जस्टिस विवेक रूसिया ने कलेक्टर संकुल में प्रसिक्षड वर्क्शॉप में मध्यस्थता केंडर के महत्व को समझवाया था इसके बाद प्रशास्तिक संकुल अंदौर में मध्यस्तता केंड के शुरुआत हुई पिछले मंगल्वार को समीती के समक्ष समीती के सादस्यों के मताबे के सव्यावस्था से कोर्ट में लगने वाला समय और धन दोनों की ही बचत होगी दोनों बक्षों को सनुवाई करके समझाते के लिए उनसे चार्चा करते हैं कि अगर जो भी बैधाने के चार्चाएं समझाता हो सकता है उससे बात करके हम लोग अपने रेपोर्ट में परेसाइड हो दाएगा परेसाइड ने अभी तो दूसी सुनुआई है पिहली बार हुआ था तो अभी हम लोग तो प्रसासने तरफ से दोनों आई रहें और मद्यस्ता समिती जो है उसके चुनूवी सरस्भी समिती के लिए जाते हैं तो पिहली बार अलग आये थे इस बार अलग मेंबर आये हैं प्रक्रेंट भी मद्यस्ता समीती के समक्ष भेज़ जवा रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट एम्पी न्यूस इंदार